तो hey guys, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वाली वीडियो में हम इस वाली फ़ोटो को रीटच करने वाले हैं लाइटरूम एप्लीकेशन का यूज़ करके, और इस फोटो में हम सनसेट वाली टोन ऐड करेंगे काफ़ी सिंपल सी स्टेप्स में। तो वीडियो को एंड तक देखो, आप भी अपनी फ़ोटो में कुछ इस तरीके से कलर ऐड कर पाओगे। तो चलो फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए जो भी आपकी फ़ोटो है उसको आपको शेयर करके लेकर आ जाना होगा लाइटरूम एप्लीकेशन में। और लाइटरूम में लेकर आने के बाद सिंपली हमें क्या करना है, नीचे आना और इस वाले टूल्स पर आपको क्लिक कर लेना और यहाँ से आपको एक्सपोजर को कुछ इतना सा कम करना है, थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज़, क्योंकि हम सनसेट वाली एडिटिंग करने वाले हैं तो उसी हिसाब से मैं सब कुछ सेट कर रहा हूँ। और इसमें आपको वाइट्स को थोड़ा सा कुछ इस तरीके से बढ़ाना है और शेडोज़ को थोड़ी सी कम करनी है और ब्लैक्स को भी आपको कुछ इस तरीके से कम कर लेना है। और फिर आना आपको इस कलर्स में और यहाँ पर आपको क्या करना है, इसके टेम्परेचर को थोड़ा सा कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ करना है और थोड़ा सा टिंट है उसको भी थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेना है कुछ इस तरीके से। इसमें से आपको वाइब्रेशन को कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ करना है और इसकी सेचुरेशन भी कुछ इस तरीके से बढ़ा लेनी है। और फिर आ जाना होगा आपको इस कलर्स वाले में और रेड कलर को कुछ इस तरीके से कम करना है और इस ऑरेंज कलर में आना है और इसको आपको कुछ इस तरीके से कम, इसकी लेमिनेशन को कम और सेचुरेशन को प्लस, और ह्यू को आप जो सनसेट वाला टोन होता है उस तरीके से लेकर आना है। और फिर येलो कलर में आना है और इसकी सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से थोड़ा सा कम कर लेना है और ह्यू को आप कुछ और ह्यू को आपको कुछ इस तरीके से माइनस कर लेना है। और फिर जो ये ग्रीन कलर है उसको आपको कुछ इस तरीके से बिल्कुल माइनस कर लेना है कुछ इस तरीके से। और फिर आना आपको यहाँ से ब्लू कलर में और इसकी सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से प्लस, और यहाँ से भी आपको प्लस करना है और इसको आपको कुछ इस तरीके से रख लेना है। और फिर क्या करना है आपको यहाँ से इसको डन कर लेना है। और फिर आना आपको ऊपर यहाँ पे इस सिलेक्टिव वाले टूल्स में आ जाना है और यहाँ से आपको क्या करना है, कुछ इस तरीके से करना है। और यहाँ से आपको जो ये है ग्रेडियंट वाला ये लेना है और इसको आपको कुछ इस तरीके से ऊपर से कुछ इस तरीके से लेकर आना है। और फिर आना आपको इसमें कलर्स में और यहाँ से आपको कलर पिक करना है, वो वाला जो मतलब सनसेट होता है वो वाला कलर आपको पिक करना है। ये वाला कलर मैं पिक कर लेता हूँ और इस वाले को आपको कुछ इस तरीके से प्लस कर लेना है और इसकी सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से प्लस, टिंट को आपको कुछ इस तरीके से रखना है और टेम्परेचर को कुछ इस तरीके से कर लेना है और इसको आपको थोड़ा सा और नीचे लेकर आ जाना है, तो कुछ इस तरीके से कर लेना है। और फिर क्या करना है, आपको यहाँ से इसको डन कर लेना है और अगेन आपको इस वाले में आ जाना है और अगेन इस प्लस पर क्लिक करना है और यहाँ से इस बार आपको क्या करना है, यहाँ से थोड़ा सा ये सर्कल टाइप वाला लेना है और इसको आपको कुछ इस तरीके से रखना है और यहाँ से इसको इन्वर्ट कर लेना है। और सिंपली इस बार भी आपको इस कलर्स वाले में आना है और जो कलर रखना है वो कलर आपको रख लेना है कुछ इस तरीके से। तो हम ये वाला कलर रखते हैं और सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से प्लस करते हैं और टिंट को कुछ इस तरीके से। और फिर आपको क्या करना है, यहाँ से इसको डन कर लेना है। <clears throat> इतना कर लेने के बाद आपको अगेन इस वाले में आना है और इस प्लस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्या करना है, ये वाला लेना है और यहाँ से इसको नीचे से क्या करना है, डार्क करना है। तो इसकी क्लैरिटी आपको कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ करनी है और इसका एक्सपोजर आपको कुछ इस तरीके से कम कर लेना है। और फिर आपको यहाँ से डन करना है और फिर आना है आपको नीचे और इस वाले पर क्लिक करना है और यहाँ पर ग्रेडियंट वाले पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्या करना है, जो भी कलर आप पहले पहले मैं इसकी सेचुरेशन को प्लस कर देता हूँ और फिर जो भी मुझे कलर सिलेक्ट करना है तो मैं ये वाला कलर रखता हूँ थोड़ा सा और इसकी सेचुरेशन कुछ इस तरीके से टू कर लेता हूँ। और फिर मैं आ जाता हूँ यहाँ से मिड टोन में और इसकी भी सेचुरेशन प्लस और ये वाला कलर बेस्ट लग रहा है और सेचुरेशन मैं देख लेता हूँ तो कुछ इतना सा रखता हूँ। और फिर आना आपको इसमें हाईलाइट में इसकी सेचुरेशन प्लस और इसमें आपको ये थोड़ा सा रखना है ग्रीन टाइप का और कुछ इस तरीके से कर लेना और फिर यहाँ से आपको डन कर लेना है वाले में। और इस कार्ड पर आपको क्लिक करना है और जो वाइट कलर है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको कुछ इस तरीके से डॉट बना लेने हैं तीन और जो सबसे नीचे वाला डॉट है उसको आपको थोड़ा सा कुछ इस तरीके से हल्का सा ऊपर लेकर आना है। और सॉरी ये थोड़ा सा अलग हो गया, कुछ इस तरीके से। और इसको आपको कुछ इस तरीके से प्लस करना है थोड़ा सा और कुछ इस तरीके से कर लेना है। और फिर आना आपको इस रेड कलर में और सिंपली इसमें थोड़ा सा प्लस करना है इसको और इसको भी थोड़ा सा प्लस और इसमें थोड़ा सा हल्का सा ये वाला टोन ऐड करना है। और फिर यहाँ से आपको क्या करना है, डन कर लेना है। और फिर आना आपको इस वाले में और यहाँ से आपको इसकी क्लैरिटी इंक्रीज़ कर लेनी है, थोड़ा सा टेक्सचर भी ऐड कर लेना और विग्नेट आपको कुछ इस तरीके से ऐड करना है, कुछ इस तरीके से इसको थोड़ा सा मिड टोन को बढ़ा लेना है और इसको थोड़ा सा कुछ इस तरीके से, और राउंडनेस को आपको थोड़ा सा बिल्कुल ख़त्म करना है तो कुछ इस तरीके से बढ़ा लेना है। और फिर आपको क्या करना है, यहाँ से इसको डन कर लेना है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देख सकते हो बिफोर और आफ्टर। तो काफ़ी बढ़िया सनसेट वाली हमारी एडिटिंग हो चुकी है। अगर आपको कोई और प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो और वहाँ पर मैसेज कर देना, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से करूँगा। तो सेव करने के लिए सिंपली यहाँ से आपको क्या करना है, शेयर वाले आइकन पर क्लिक करना है और सेव टू डिवाइस करके फ़ोटो को सेव कर लेना है।